जय हिंद एस्पिरेंट्स, मैं रूबी ठाकुर स्वागत करती हूं आप सबका SSBCrackExams चैनल पर। तो आज मैं आपसे बात करने आई हूं एक नए टॉपिक पर और आज का जो टॉपिक है that is related to a recent participation of India in Kabul, that is the meeting organised by the Taliban government. So चलिए जानेंगे डिटेल में कि क्या है इस पूरी मीटिंग का update. So yes, the India was among the 10 regional countries जिन्होंने पार्टिसिपेट किया है in the diplomatic representatives conclave जो कि स्टार्ट किया गया था by the Taliban setup in the Kabul. And we all know कि अभी न्यू दिल्ली ने मींस इंडिया ने Taliban में जो अफगानिस्तान में जो गवर्नमेंट है that is the Taliban government उसको रिकॉग्नाइज नहीं किया है। लेकिन इस बीच में जब वहां पे रिक्वेस्ट आई एंड इन्विटेशन आया particularly from the Afghanistan government, तो यस इंडिया ने जो इस पर्टिकुलर मीटिंग को अटेंड किया। सो, बाकी कंट्रीज जो वहां पे पार्टिसिपेट किया है जिन्होंने that is the India, Kazakhstan, Turkey, Russia, China, Iran, Pakistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Indonesia, Kyrgyzstan. And वहां पे इन सब कंट्रीज ने रिप्रेजेंट किया है। इंडिया की तरफ से अहमद जी गए थे, उन्होंने रिप्रेजेंट किया है। एंड रशिया को वहां पे रिप्रेजेंट किया है द जामिर काबुलोव जो कि स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव है फॉर अफगानिस्तान। अब बात करें इस मीटिंग का पूरा का पूरा अगर हम एक लाइन में समझे तो yes that is all for the development and जो रीजनल cooperation के लिए या जो भी फ्यूचर पर्सपेक्टिव में जो Taliban में डेवलपमेंट के लिए सोचा जा रहा है उसी के लिए कोलैबोरेशंस के लिए, ताकि सब मिलकर काम कर सके, because we are in the era of the global world and कोई भी कंट्री यहाँ पे सोलो या बिल्कुल एकदम आ, बिल्कुल वॉल्स में रह के कोई किसी के साथ कॉन्टेक्ट्स में ना आके कोई कोलैबोरेशंस ना करके डेवलपमेंट की तरफ नहीं बढ़ सकती है। सो, इसी बीच में उनको डिफरेंट कंट्रीज से जो टाई अप्स की बिल्कुल जरूरत है एंड इस पर्टिकुलर मीटिंग का मेन एजेंडा भी वही था, बिकॉज हम सब जानते हैं कि पिछले कुछ समय से अफगानिस्तान में जो इश्यूज चल रहे थे, जो उनके इंटरनल इश्यूज है, उसकी वजह से काफी, चाहे हम इंडिया की भी बात करें, इंडिया ने भी वहां पे अपने ऑपरेशन सस्पेंड कर दिए थे सिक्योरिटी कंसर्न्स की वजह से और अपने जो ऑफिशियल्स हैं उनको वापस बुला लिया गया था। अफगानिस्तान पे काफी जगह पे सैंक्शंस भी लगाई गई थी। तो उन्हीं सब के बाद अब ये Taliban गवर्नमेंट ने ये एक स्टेप लिया है ताकि फिर से एक जो बायलैटरल रिलेशंस को एस्टैब्लिश करने की तरफ एक कदम वो उठा सके। So the regional cooperation initiative meeting was addressed by the Taliban regime's active foreign minister जो है जिनका नाम Amir Khan Muttaqi. So yes, he only that particular meeting को इन्होंने एड्रेस किया। सो, उनका कहना यह है कि these nation should hold regional dialogues to increase and continue positive interactions with Afghanistan, क्योंकि अफगानिस्तान इस पर्टिकुलर टाइम पे बहुत ज्यादा सैंक्शंस और हर एक चीज से जूझ रहा है। तो यस उसके बीच में नाउ दे वांट कि वापस से ये सारी कंट्रीज जो पहले भी ऑपरेशंस करती थी हमारी कंट्री के अंदर वो वापस से अपने ऑपरेशंस को रिज्यूम करें और अफगानिस्तान सेंटरिंग के हिसाब से वहां पे काम किया जाए। जितने भी वहां पे मिशन ऑलरेडी काम करते थे उन सबको इन्विटेशन भेजा गया था। तो उसी के बीच में Amir Khan Muttaqi urged the participants to take advantage of the emerging opportunities in Afghanistan, because जब भी कोई देश डेवलपमेंट की तरफ जाता है तो उसके लिए काफी चीजों की जरूरत है, जैसे कि टेक्नोलॉजी, इंफ्रास्ट्रक्चर, डिफेंस, ये सब चीजों पे भी काम किया जाएगा।
लेकिन उन सब चीजों के लिए वो अकेले काम नहीं कर सकते। यस फॉर श्योर, जब कोलैबोरेशंस आती है तो जहां पे अगर एक तरफ अफगानिस्तान को टेक्नोलॉजी में एडवांसमेंट मिलेगी, वही दूसरी कंट्री जो कि वो टेक्नोलॉजी वो प्रोवाइड करेगी, उनको बताएगी, उनके लिए इकोनॉमिक ग्रोथ का भी एक जरिया है। सो यस, ये दोनों तरफ से पॉजिटिव होता है and it's not a one way process. साथ ही उनका कहना यह भी था कि emerging opportunities in Afghanistan for the development of the region and the coordination, the management of the potential threats. We all know कि अफगानिस्तान के ऊपर नेबर कंट्रीज या वैसे भी काफी थ्रेट्स हैं, तो उनका कहना यह था कि जब हम डेवलपमेंट की तरफ काम करेंगे उसी बीच में जो थ्रेट्स है जो अफगानिस्तान के ऊपर है उनके ऊपर भी हम मिलजुल के काम कर सकें। उनकी एक और रिक्वेस्ट कि जो भी हम पाथवेज निकाले, जो भी हम इनिशिएटिव्स ले, वो अफगानिस्तान की चीजें, उनके इश्यूज, उनके रीजन को ध्यान रखते हुए रीजन सेंट्रिक बनाया जाए। एंड uh, जिन देशों ने पर्टिकुलरली अफगानिस्तान के ऊपर सैंक्शंस लगाई है उनको भी हटाने के बारे में उन्होंने बात की थी। So Kabul stands ready to engage and cooperate with the regional countries by working together based on the mutual interest and mutual respect. So yes, उन्होंने कहा कि हम बिल्कुल तैयार हैं ताकि हम बाकी देशों के साथ एकदम अच्छे से काम कर सके, ताकि डेवलपमेंट की तरफ हमें मिले या जो भी चीजें हैं हम दूसरे देश के, बिकॉज ये ऐसा तो नहीं हो सकता कि एक ही देश के भले के बारे में सोचा जाए। Of course that will be a two way process and उसी के ऊपर उन्होंने काम किया। एंड बात करें इंडिया की, तो हम जानते हैं इंडिया ने जो अपने रिलेशन है वापस से री एस्टेब्लिश किए हैं इन द जून 2022, क्योंकि इससे पहले जब सिक्योरिटी कंसर्न्स आए थे तो इंडिया ने अपने जितने भी एम्बेसी थी उसको बंद कर दिया था, ऑफिशियल्स को वापस बुला लिया था। एंड उसके बाद 2022 जून में वापस से रिलेशंस एस्टेब्लिश किए गए एंड उसके बाद ये पहली मीटिंग थी जब इंडिया और इंडिया ने ज्वाइन किया in the Taliban government. बात करें कंक्लूजन एंड में जब मीटिंग खत्म होती है उसके बाद अहमद जी जो कि इंडियन के रिप्रेजेंटेटिव थे उन्होंने उसमें कहा कि yes India will actively participate in this particular regional initiatives. जो भी जरूरत होगी, जो भी इनिशिएटिव्स लिए जाएंगे, जो भी स्टेप्स लिए जाएंगे, उन सब में India will participate. So that's all for this particular update. So yes, India is ready for supporting Afghanistan once again and to resume the operations. हालांकि गवर्नमेंट को उन्होंने रिकॉग्नाइज नहीं किया, but yes, in the way of their support, India is ready to support them. So अभी आपकी स्क्रीन पे कुछ courses for this SSB interview. हर महीने हमारे बैचेस बैठते हैं, आप उनमें एनरोल कर सकते हैं। साथ ही these are the courses for NDA CDS AFCAT. You can enroll in this particular courses. While enrolling, you can use this particular discount code जो कि है वॉरियर 10. जैसे आप इस कोड को यूज करेंगे, you will get 10% off on that particular course. So that's all for the day. Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।